Hello friends, welcome to my channel study with able Gaurav. आज हम बात करेंगे rbc और platelet काउंटिंग की, कि न्यू बर्थ चैम्बर से rbc और platelet count को कैसे सॉल्व किया जाता है, यानी कैसे काउंट किया जाता है। हमने इसके पिछले वीडियो में मतलब कि हमने बता रखा था डब्ल्यूबीसी के बारे में, फिर उसके पहले हमने न्यू बर्थ चैम्बर के बारे में बता रखा था। आज हम केवल बात करेंगे rbc काउंटिंग और platelet count के बारे में, कि न्यू बर्थ चैम्बर में हम कैसे rbc और platelet को काउंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ आप देख रहे होंगे कि कुछ इंस्ट्रूमेंट और रिएजेंट्स हैं जो कि हमें यूज होते हैं काउंटिंग के टाइम। तो सबसे पहले हम rbc की बात करेंगे। rbc को काउंट करने के लिए हमने ये कुछ लिख रखा है जो कि यूज होने वाले कुछ इम्पोर्टेंट रिएजेंट्स और इंस्ट्रूमेंट है। जैसे कि पहला आपने देख रहे हैं माइक्रोस्कोप, सेकेंड आपका हो गया कवर स्लिप, फिर हो गया न्यू वॉर चैम्बर, क्योंकि न्यू वॉर चैम्बर तो ज़रूरी ही है, rbc पिपेट, ठीक, RBC diluting fluid, EDTA blood sample, ठीक है। लेकिन इसमें देखेंगे जो rbc डाइल्यूटिंग फ्लूइड है वो दो तरह का है, एक हो एक का नाम है हाइम्स फ्लूइड, दूसरा का नाम है डेसियस फ्लूइड। यह दो तरह से आता है, दो नेम से, ठीक है। हम इन दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। अगर हम बात करें rbc पिपेट की, हमने पिछले वीडियो में डब्ल्यू जब डब्ल्यूबीसी का पढ़ाया था उसमें हमने देखा कि जो डब्ल्यूबीसी पिपेट है उस उसमें क्या होता है, उसका जो माउथ पीस होता है वाइट होता है, बट इसका जो माउथ पीस है रेड कलर का होता है। और इसकी जो लंबाई होती है rbc पिपेट की डब्ल्यूबीसी पिपेट से बड़ी होती है। इसकी जो इनिशियल पॉइंट है 0.5 मार्क्स और डब्ल्यूबीसी की भी जो इनिशियल पॉइंट है वो भी 0.5 है, बट जो उसकी लास्ट पॉइंट है 11 है। बट इसमें अगर हम देखेंगे तो जो लास्ट पॉइंट है इसकी 101 यानी कि 101 है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो rbc पिपेट है वो डब्ल्यूबीसी पिपेट से क्या होती है, बड़ी होती है, ठीक। अब जो हम बात करेंगे हाइम्स फ्लूइड की, तो जो हाइम्स फ्लूइड है वो उसका जो केमिकल कंपोजिशन क्या होता है, किन किन चीज़ों से मिलके बना होता है। जो पहले है NaCl होता है, उसमें मर्क्यूरी क्लोराइड होता है, सोडियम सल्फेट होता है और डिस्टिल वाटर होता है।
इन चारों चीज़ों से मिलकर हैम्स फ्लूइड बनता है, ठीक है। और जो डैसियस फ्लूइड है ये फॉर्मल्डिहाइड, ट्राइसोडियम सिट्रेट और डिस्टिल वाटर, यानी कि फॉर्मल्डिहाइड, ट्राइसोडियम सिट्रेट और डिस्टिल वाटर, इन तीनों से मिलकर क्या होता है, बना होता है। और हम बात करें इनकी रेशियो की, जो फ्लूइड और ब्लड का जो रेशियो होता है वो होता है वन रेशियो टू हंड्रेड, यानी कि हम अगर एक एम एल ब्लड लेंगे तो one hundred ninety nine M L हम लेंगे डाइल्यूटिंग फ्लूइड, ठीक है। इसका रेशियो है वन रेशियो टू हंड्रेड, ठीक है। अब हम बात करेंगे डाइल्यूटिंग फ्लूइड के प्रिंसिपल की। जो डाइल्यूटिंग फ्लूइड हम यूज करते हैं उसकी प्रिंसिपल क्या है, वो क्यों यूज करते हैं। तो जो इसका प्रिंसिपल है डाइल्यूटिंग फ्लूइड का, नीचे देखेंगे कि principle of, of diluting fluid is breakdown of WBC. जो डब्ल्यूबीसी है उसको ब्रेकडाउन कर देता है, यानी कि उसे क्या लाइसिस कर देता है, तोड़ देता है, हटा देता है, गला देता है, ठीक है, या कहें कि नष्ट कर देता है। एंड platelet, और platelet को भी क्या करता है, नष्ट कर देता है। बट rbc सेटल डाउन, और लेकिन rbc को क्या करता है, सेटल डाउन करता है। एंड स्टेन फॉर विजुअलाइज, और उसको स्टेन कर देता है। यानी कि जैसे मान लीजिए ये कुछ प्लेटलेट्स हैं, कुछ डब्ल्यूबीसी है, rbc है, ये जो है platelet है इसको भी क्या करता है, ब्रेक डाउन कर देता है। ये जो डब्ल्यूबीसी है इसको भी ब्रेक डाउन कर देता है। लेकिन ये जो ब्लड rbc हैं, जो rbc सेल्स हैं, इनको क्या करता है, सेटल डाउन करता है। नीचे क्या होता है, एक अस्थिर बैठ जाएगा, जिसके कारण वो क्या हो जाएगा, दिखाई देगा और स्टेन कर देगा। स्टेन करने से हमें साफ-साफ समझ में आ जाएगा कि हाँ ये rbc है। तो स्टेन करने से हम उसे अच्छी तरह से विजुअलाइज कर सकते हैं। तो इतना काम होता है डाइल्यूटिंग फ्लूइड का। तो Friends, हमने अभी बात किया कि जो फ्लूइड का जो प्रिंसिपल है वो क्या होता है, लेकिन अब हम बात करेंगे डेरिवेशन के बारे में। जो इसका जो फार्मूला है, इसका जो फार्मूला होता है काउंटिंग वाला, होता है N into ten thousand. But ये कहाँ से आता है फार्मूला, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसके हम देखेंगे कि जो इसकी जो काउंटिंग होती है, पहले तो आपको हमने ये बता चुका है कि डब्ल्यू बी सी काउंटिंग कहाँ होती है, rbc काउंटिंग कहाँ होती है। तो जो डब्ल्यू बी सी है वो चारों कोने पे होती है और सेंटर में अगर जो सेंटर का स्क्वायर देखेंगे, सेंटर जो सेंटर चेम्बर है, इसमें जो सेंटर चेम्बर के पांच स्क्वायरों में होती है, चारों कोन चारों कोनों में, फिर एक क्या सेंटर स्क्वायर में। ये हो गई rbc काउंटिंग। बट जो हम इसका देखेंगे एरिया, यानी कि एरिया क्या है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, ठीक है। तो इसमें पाँच है, एक देखेंगे पाँच गुणे एक बटे पाँच गुणे एक बटे पाँच, इसकी जो एरिया है, इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा एक बटे पाँच जो है मिलीमीटर स्क्वायर। और इसकी जो गहराई है, डेप्थ जो है वो है वन पॉइंट अरे one upon ten millimetre square, या कह सकते हैं zero point one M M. जो इसका एक, एक स्क्वायर की जो गहराई है वो है जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर। ये सब हम बता चुके हैं आपको डब्ल्यू बी सी का जो हमने वीडियो बनाया था काउंटिंग वाला, उसके उसमें हमने अच्छे से इसको समझा रखा है, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो इसका जो हम वॉल्यूम ज्ञात करेंगे, वॉल्यूम ज्ञात करने के लिए क्या हो जाएगा, amount of fluid equal to ये आपका क्षेत्रफल और इसकी जो गहराई है, हम दोनों को क्या करेंगे, आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, इसका हमें निकल जाएगा वॉल्यूम, आयतन। आयतन निकलने के बाद फिर जो rbc count हम करेंगे वन ड्रॉप, यानी कि जब हम जो चार्ज करेंगे इन दोनों को मिक्स करेंगे, जिसे हमने सब बता रखा था कि जो ब्लड लेंगे हम, जैसे मान लीजिए ये आपका जो हो गया rbc पिपेट जो हुआ, हम पॉइंट फाइव मार्क तक क्या करेंगे, ब्लड लेंगे, पॉइंट फाइव मार्क तक ब्लड और वन जीरो वन मार्क तक लेंगे डाइल्यूटिंग फ्लूइड। दोनों का हम मिक्स करके यानी कि थोड़ी देर तक रख देंगे रूम टेम्परेचर पे। रूम टेम्परेचर पर रखने के बाद से वन से टू ड्रॉप क्या करेंगे, डिस्कार्ड कर देंगे। वन से टू ड्रॉप डिस्कार्ड करने के बाद जब हम न्यूबॉर चैम्बर के ऊपर कवर स्लिप रखेंगे और वन ड्रॉप यानी कि इसका जो हमने इसमें रखा है उसका वन ड्रॉप हम उस पर कवर स्लिप के ऊपर गिराएंगे, यानी कि कवर स्लिप के जो न्यूबॉर्न चैम्बर है उसको हम rbc के वन ड्रॉप से हम जब चार्ज करेंगे, ब्लड के वन ड्रॉप से जब हम चार्ज करेंगे तो rbc count के लिए, तो उसमें हम देखेंगे कि जो फार्मूला अप्लाई होगा क्या होगा, factor into N upon volume. बाकी जो फैक्टर की अगर हम बात करें, फैक्टर देखेंगे 200, 200 हमने आपको बताया था ये आया कहाँ से, जो 200 है वो है रेशियो है ब्लड और डाइल्यूटिंग फ्लूइड का, ठीक है। इसका जो रेशियो था वन रेशियो टू हंड्रेड था। ये जो फैक्टर हो गया आपका 200 और इंटू एन, एन का मतलब कि आप जितना count करेंगे इसमें आपको जितनी rbc दिखेगी, ठीक है, एन हो गया। फिर अपन जो वॉल्यूम आपका है वन बाई फिफ्टी, इन दोनों को हम इस कैलकुल जो कैलकुलेशन है इसको हम सॉल्व करेंगे तो आएगा एन इंटू टेन थाउजेंड। जैसे कि हम मान लें कि जो ये चैम्बर है, न्यूबॉर्न चैम्बर है, उसमें हमने rbc count की, जैसे इन पांच खानों में हमें count करना होता है rbc. हमने जैसे मान लीजिए का-, count की 480, ठीक है, हमने rbc count की 480, तो टोटल rbc हमारे कितनी हो गई ब्लड में, तो हो जाएगा if N equal to 480, so 480 equal to 10,000, तो आपका आ जाएगा 4.8 मिलियन सेल्स पर क्यूबिक एम एम। ये आपका हो जाएगा नॉर्मल रेंज। मतलब ये जो हम सॉल्व, अ, सॉल्व किए हैं इस कैलकुलेशन को, यानी कि आपका जो 480 count करने पे rbc आया है उसको हम क्या किए 10,000 से मल्टीप्लाई कर दिए, तो हमें पता चल गया कि हमारे ब्लड में कितने rbc हैं। ठीक, अगर हम इसकी जो है नॉर्मल रेंज देखें तो नॉर्मल रेंज जो होगा वो होगा 4 से लेके 4.5 मिलियन सेल्स पर क्यूबिक एम एम, ये आपका हो जाएगा फीमेल में। लेकिन मेल की अगर बात करें तो आपका हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव से लेके five point five million cells per cubic mm. ठीक है, ये ये हो गया नॉर्मल रेंज। ये तो हो गया इसका rbc की काउंटिंग। और हम बात करेंगे अगर platelet काउंटिंग के बारे में, platelet count का भी कुछ ऐसा ही है, वो भी सेम क्या होता है, rbc जैसे होता है, बट हम उसमें क्या करते हैं, इन सभी खानों में ही काउंट करते हैं, सभी खानों में। यानी कि ये जब हम rbc count करेंगे तो केवल पाँच खानों में काउंट करेंगे, लेकिन जब platelet count करेंगे तो हम टोटल पच्चीस खानों यानी कि पच्चीस स्क्वायर में काउंट करेंगे उसे। तो अब हम बात करेंगे जो platelet count है वो कैसे है। बाकी जो उसमें अगर हम रेशियो देखें ब्लड और डाइल्यूटिंग फ्लूइड का, तो दोनों क्या होगा, सेम होगा। ठीक है, इसमें भी हम two one ratio two hundred होगा और उसमें भी वन रेशियो टू हंड्रेड होगा, बट फ़र्क इतना ही है कि हम काउंट करेंगे पूरे। जैसे कि जैसे कि मान लीजिए हमने इसमें काउंट किया चार, ये हो गए पाँच, छः, आठ, दस, बारह, इसमें हो गया आठ, छः, दो, सात, चार, एक, दो, तीन, नौ, ग्यारह, पंद्रह, चार, आठ, सात, दो, एक, छः, नौ और इसको मान लीजिए आप आठ। ये हो गई आपकी platelet की। हम इसको क्या करेंगे, अगर सबको ऐड करेंगे, जैसे इसको ऐड कर लें फोर फाइव नाइन, नाइन और plus six fifteen, fifteen plus eight twenty three और ट्वेंटी थ्री और टेन हो गया आपका थर्टी थ्री। ये हो गया थर्टी थ्री। इसको हम काउंट करेंगे ट्वेल्व और eight twenty, twenty plus six twenty six, two twenty eight और ट्वेंटी एट और सेवन आपका हो गया थर्टी फाइव। इसको काउंट करेंगे four one five two seven three ten nine nineteen.
अब इसको काउंट करेंगे हम इलेवन और फिफ्टीन, आपका ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सिक्स और फोर थर्टी और थर्टी और एट हो जाएगा थर्टी एट और टू फोर्टी। ये हो गया आपका एट नाइन सेवनटीन और सेवनटीन और सेवन ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव और सिक्स आपका हो जाएगा थर्टी वन। इन सबको हम क्या करेंगे, ऐड कर लें फिर थ्री फाइव एट एट और नाइन जोड़ेंगे ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट, ये हो गया eight three three two three और थ्री जोड़ेंगे सिक्स, ये वन आपका हो गया सेवन, सेवन में फिर फोर ऐड करेंगे आपका हो जाएगा इलेवन, इलेवन में थ्री ऐड करेंगे आपका हो जाएगा फोर्टीन और टू सिक्सटीन, ये हो गया आपका वन सिक्सटी एट, यानी कि टोटल ट्वेंटी फाइव स्क्वायर में आपका हो गया वन सिक्सटी एट। अब हम इसको जो फार्मूला होगा उसका जो फार्मूला होगा सेम यही होगा, जो उसका जो फार्मूला होगा मतलब जो रेशियो होगा वो यही होगा टू हंड्रेड और वन का, वन रेशियो टू हंड्रेड का। बट बस अंतर क्या है, जो काउंटिंग है वो ट्वेंटी फाइव चैम्बर में होगा, सॉरी ट्वेंटी फाइव स्क्वायर में होगा, और आर rbc के लिए केवल फाइव स्क्वायर में होगा, चार कॉर्नर पे और एक सेंटर पे, ठीक। और इसको हम जब वो करेंगे, इसका इसका फार्मूला जो होता है एन इंटू टू थाउजेंड होता है, ठीक है। इसका जैसे एन एन बराबर आया आपका कितना वन सिक्सटी एट, तो one sixty eight into two thousand करेंगे, आप मल्टीप्लाई करिए, टू एट जा सिक्सटीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, थ्री हो गया, टू वन जा टू और one three, one two three, one two three, ये आपका हो गया three lakh thirty six thousand, यानी कि सेल्स पर क्यूबिक एम एम। ये आपका हो गया platelet count तीन लाख छत्तीस हज़ार सेल्स पर क्यूबिक एम एम, ठीक है। और जो इसका नॉर्मल रेंज होता है platelet का वो होता है सॉरी 1.5 लाख से लेकर 4.5 लाख तक, लाख सेल्स पर क्यूबिक एमएम। ठीक है, तो आज का जो वीडियो था वो इतना ही था कि जो rbc और platelet count कैसे किया जाता है। तो Friends फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।